मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकोन में क्लिक कीजिए ताकि हर नया वीडियो आप तक पौश सकें हाई फ्रेंड्स मैं शुबोजीत Computer Teaching Institute से फ्रेंड्स इस वीडियो से हम लोग Microsoft Office Excel 2010 वर्शन का टुटूरियल को शुरू करने वाले हैं आज हम लोग Excel का कुछ basic part के उपर पहले discuss करेंगे उसके बाद next वीडियो से हम लोग lesson 1, 2, 3 इस तरह से जो भी लेशन से उसको complete करते जाएंगे तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का Excel tutorial तो पहले question में जाते हैं देखिए फ्रेंड्स में Office Excel 2010 का यहां पर जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ यह आप लोग थुरा से देख लीजेगा वीडियो का बॉस करके तो हम पहले ही यहां से start करते हैं how to open Microsoft Excel 2010 कैसे हम लोग Microsoft Office Excel को open कर सकते हैं तो Microsoft Office Excel को open करना बहुत ही easy है आप लोग search bar में जाके बस Excel लिखिएगा तो आपका computer में जो भी Excel का version है वो open हो जाएगा या तो आप start button से program में जाके भी Microsoft Office से Microsoft Office Excel को open कर सकते हैं next question में यहां पर दिया है how to apply copy and paste any text in Excel कैसे हम लोग Excel में copy paste कर सकते हैं तो Excel में copy paste को करने से पहले कुछ basic चीजों को यहां पर जान लेते हैं Excel को बनाया गया है सेल के मदद से देखे यह जो column है column के उपर से जब भी एक row गुजर रहा है तो बहुत सारा sales बन रहा है अगर मानिये कि यहां पर एक column हम लोग drag किया और उसके उपर से और एक row हम लोग drag करेंगे तो यहां पर sale बन जाएगा home, insert, page layout, formula, data, review, view, developer और भी कई सारा tab बाद में काम करते हुए आएगा वो हम लोग बाद में जानेंगे तो देखेवेंस यहां पर एक box है जिसका नाम है name box, इस box का नाम name box क्यों रखा गया है हम लोग का excel में जो भी sales होता है वो सारा sales का अपना एक unique ID मतलब unique एक नाम होता है वो नाम कैसे बनता है देखिए हर एक column को यहां पर A, B, C, D, E, A, G इस तरह से indicate किया गया है और हर एक row को यहां पर 1, 2, 3, 4 करके indicate किया गया है तो यहां पर जो भी columns आप लोग को दिख रहा है actually S तक नहीं है यह बहुत दूर तक गया है जो की XFD तक है XFD जिसको अगर हम लोग गिनने जाएंगे तो 16,384 columns यहां पर होगा और row जो आप लोगो दिख रहा है यहां पर 24 या 25 तक दिख रहा है यह भी नीचे बहुत सारा है यह नीचे 10,48,560 बतब 10,48,576 rows यहां पर है अब अगर यह दोनों नंबर को आप लोग गुना करेंगे तो उसमें जाके आप लोग को यह पता चलेगा कि कि यहां पर sales कितना है तो आप लोग को मैं दिखा देता हूँ मैं calculator को open कर लेता हूँ calculator को open करके आप लोग को दिखाता हूँ देखिए यहां पर column हम लोग का कितना है 16,384 multiply 10,48,576 तो यहां पर आप लोग को दिख रहा होगा तो देखिए इतना column इतना सारा sales यहां पर है Excel का एक sheet में एक page में हम लोग को इतना सारा sales मिलेका मतलब यह काफी है हम लोग को कोई भी table बनाने के लिए कोई भी काम करने के लिए काफी sales है मतलब बहुत सारा sales यहां पर है अब यह बहुत सारा sales जो है वो अलग-अलग sale का अलग-अलग अग unique number, unique ID है कोई भी wholesale से दूसरे एक sale में जाने के लिए हम लोग को name box का जरुरत होता है जैसे कि ये एकदम first में जो cursor अभी मेरा है cursor मतलब यहाँ पे excel का देखिए ये black color कर जो pointer है इसी को समझाया जा रहा है तो ये एकदम first में है मतलब ये a1 sale है एक का column है one का row है मतलब ये जो sale है ये a1 है इस sale का नाम है a1 अभी मानिए कि मुझे अगर जाना होगा last sale में या कोई भी sale में तो उस sale का number अगर हम इस name box में लिखके enter दूँगा तो वो sale में मेरा ये cursor बहुत जागा देखिए मानिए कि मुझे यहाँ पे जाना है ये है m और ये है 19 मतलब m19 का घर में जाना तो यहाँ पे click करके अगर हम लोग click देंगे m19 और enter देंगे तो दिखिए मेरा cursor यहाँ पे आ गया है इसलिए इसका नाम दिया गया है name box आप कोई भी sale से कोई भी sale में जाने के लिए या उस sale से बापस आने के लिए ये name box का इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि मैं फिर से a1 में आ जाता हूँ तो a1 लिखके enter दे दी तो देखिए a1 में हम लोग आ गया है तो इस तरह से हम लोग एक sale से दूसरे sale में name box का जरी जा सकते हैं और ये वाला box क्या है formula box है या formula bar है तो इसका काम मैं आप लोग को बता रहा हूँ कोच questions पहले discuss कर लेते हैं अब देखिए Excel में हम लोग को तीन cursor मिलेगा तीन तरह का cursor मिलेगा एक तो आप लोग को दिख रहा है कि ये motor type का जो plus है इससे हम लोग actually select कर सकते हैं और एक cursor अप लोग को दिखेगा देखिए ये अब थुरह सा गौर से देखिए चारो साइड में चार एरो और बीच में मेरा mouse का pointer ये वाला जो pointer आप लोग को आएगा जब जब तब आप समझेंगे कि अभी हम लोग text को move कर सकते हैं कैसे वह भी दिखा देते हैं माने कि यहां पर मैं कुछ type कर रहा हूँ Excel में दिखिए text को select करना पड़ेगा सभी software में होता है बिना select के हम लोग कोई काम तो करते नहीं है मतब कर नहीं पाते तो यहां पर Excel में लेकिन इस तरह सा selection का कोई process नहीं है जैसा हम लोग word में करते आया है word तक Excel में ऐसा selection नहीं है Excel में select करने का process है आप कोई भी box में कुछ भी लिखे कोई problem नहीं है लेकिन उस text को select करने के लिए आपको कोई भी दूसरे cell में एक बार click करके बापस उस cell में click कर देने को हम लोग select कहते हैं या Excel का procedure यह है select करना तो इस तरह से पहले select कर लिजी क्योंकि बिना select के हम लोग move या copy कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो अब देखिए हमको दिखाना है आप लोग को यह जो pointer आ रहा है इसका काम अब click करके उस text को move कर सकते कोई भी एक cell से दूसरे cell में यह है move करने का तीसरा और एक cursor आप लोग को दिखेगा जो है देखिए आप दिख रहा होगा आप लोग को एक पतला type का plus करदा दिख रहा है यह dragging cursor है drag करने के लिए होता है इसको अगर हम लोग इस तरह से drag करतेंगे तो यह drag हो जाएगा मतलब कोई भी cell में रहा कोई भी text को वह copy करके नीचे ला सकते या कोई भी cell में अगर कोई formula होगा तो उसको भी वह copy करके ला सकता है इसका काम हम लोग बाद में बहुत बार हम लोग को करना पड़ेगा बाद में हम लोग इसके बार में और भी details से जान लेंगे तो हम लोग को अभी चो question दिया है वो है कैसे copy paste करते excel में ठीक है यहां पर देखिए दो number question है how to apply copy and paste in excel तो चलिए कोई भी एक box में या cell में पहले कुछ type कर देते हैं तो suppose money यहां पर मैं लिख रहा हो YouTube ठीक है अब इसको select करने का process क्या है बाहर में click करके उसी cell में click कर देंगे तो यह select हो गया अब इसको मुझे copy करना पड़ेगा copy करने के लिए हम लोग जानते कीबोर्ट से Ctrl-C ठीक है या तो आप लोग यहां पर copy का option है यहां पर copy भी कर सकते हैं कोई problem नहीं तो मैं Ctrl-C कीबोर्ट से कर देता हूँ जब भी आप copy करेंगे तो देखिए चारो साइड में यह border जैसा घूमने लगा है मतलब आप समझ जाएंगे कि मेरा text अभी copy हो गया है जो की word तक हम लोग को समझ भी नहीं आता था कि copy हुआ है कि नहीं Excel में समझ में आएगा इसके बाद जो भी box में आपको paste करना है इस text को उस box में पहले slit क्लिक कर दीजे उसके बाद आप keyword से control भी दबाएए या तो यहां पे देखिए paste का option इसमें क्लिक करने से भी हो जाएगा या आप अगर चाहते कि यह वाला जो text इसको बहुत सरा cell में एक ही साथ लाने तो आप बहुत सरा cell को एक साथ slit कर दीजे और paste में क्ल keyboard से control भी दबा दीजे तो एक ही बात है आपका text सभी box में जितना सरा box को आप सो slit की है वो सभी box में यह सभी cell में आ जाएगा अब इसको हटाएंगे कैसे जो copy हुआ है मतलब copy अभी तक ready है उसको हटाएंगे कैसे keyboard से escape की को press कर दीजे मतलब एक दो first key जो होता है keyboard का उसको press क कर दीजे तो वो हट जाएगा हो गया अभी और एक बार अब पेस्ट करके देख लिए कि पेस्ट का option अभी active नहीं है क्योंकि पेस्ट तो नहीं हो और copy हम लोग हटा दिये इसलिए तो इस तरह से हम लोग copy paste कर सकते हैं ठीक है next question में क्या देखिए type a text in first cell and copy to last cell ये question बहुत लिखता हो और बाहर में क्लिक करके इसमें क्लिक करके फिट से select कर दिये इसको ठीक है अब इसको मुझे copy करना है और लेके जाना एकदम last cell में तो copy करने के लिए हम लोग क्या जानें Ctrl-C अब ये है name box name box से हम लोग जाने थे पहले कि एक cell से हम लोग दूसरे cell में जा सकते है या cursor को move करवा सकते हैं ठीक है तो इसमें पहले क्लिक कर दीजिए और last cell का जो number है वो है xfd1048576 अभी ये Q हुआ देखिए आप लोग को screen में जहां तक row और जहां तक column दिख रहा है वहां तक समझे पहले ये है s का line आप लोग को s तक दिख रहा है ये है s का column s का column में आप को यहां तक दिख रहा है तो मानी यहां पर ना मैं एक color यहां पर आड़ कर जाता हूँ देखिए yellow color मैंने add कर दिया है यह है s का column और यह है 24 वाला row मतलब इस cell का number क्या हुआ यह हुआ s 24 उसके आगे वाला का r 24 उसके आगे वाला का q 24 उसके आगे वाला का p 24 उसके उपर वाला का यह हो गया आपका s 23 तो आपको यहां तक last यह मानी यह last excel का तो आपको यह number कितना आएगा इसका यह आएगा s और यह 24 मतलब यह s 24 आएगा इसी तरह से आप अगर मानी एकदम last में चले जाएए, ऊपर में आपका लिखा हुआ है except d, जो कि last sale number है, मतलब last column है, और नीचे में यहाँ पर 24 की जगा में लिखा हुआ है, 1048576, यह last है, तो आपका यह number कितना आएगा, वो ही ना आएगा, जैसे यहाँ पर is 24 आ रहा है, मतलब यह जो sale का number होता है, वो alpha numeric होता है, पहले alphabets और उसके बाद numeric, तो उस यहाँ पर अगर except d लिखा हुआ है, और यहाँ पर अगर 1048576 लिखा हुआ है, तो इस sale का number होना चाहिए, except d1048576, ठीक है, तो वो ही यहाँ पर लिखना होगा, क्योंकि यह last sale का number है, और हम लोग को वही पर जाना है, तो हम लोग को लिखना है, except d, और 1048576, और लिखके अब enter दीजे, अब देखिए, हम लोग एक दम last sale में आ गया है, यह last sale का, देखिए, उपर में दिख रहा है, वो except d, और यहाँ पर देखिए, 1048576, अब यहाँ पर मुझे paste करना है, तो paste करनी के लिए हम लोग क्या करेंगे Ctrl V, आगया है मैरे Excel का text, तो यह last sale करकी यह दिखाया गया है, इस question में कि हम लोग कोई भी sale से, कोई भी दूसरे sale में copy paste कैसे कर सकते हैं, और last sale को या तो कोई भी sale को हम लोग कैसे देख भी सकता है, और move भी कर सकते हैं, तो चलिए मैं पहले फिर से A1 में चला जाता हूँ, तो A1 लिखके यहाँ पर मैं enter देता हूँ, तो मैं फिर से देखिए, first sale में आ गया हूँ, ठीक है, अब यह copy को हटाने के लिए escape दिऊंगा, इसके बाद next question, feel Sunday to Saturday and January to December by drag process in Excel, कैसे हम लोग Excel में Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday यह सब को और January, February को भी drag process के जरीए feel कर सकते हैं, तो देखिए Excel में बहुत एक interesting चीज है यहाँ पर, जैसे कि मैं यहाँ पर अगर लिखूंगा January और इसको मैं drag कर दूँगा, ड्रैक करने के लिए कौन सा करसर यह, यहाँ पर है, ठीक है, तो रहाँ सा ध्यान से देखिएगा, जो box आपका है, मतलब boundary जो आपका है, उसमें जब आप एकदम last उसमें करसर लेके जाएंगे, तो वो plus के तरह हो जाएगा, उसी से हम लोग drag कर पाएंगे, अगर plus के तरह नहीं होगा, तो काम नहीं होगा, ठीक है, अब देखिए मैं January यहाँ पर लिखा हूँ, और यहाँ पर drag कर रहा हूँ, तो January से जहां तक मैंने drag किया है, वहां तक totally स सारा मन्थ आ गया है, rotation wise, मतलब December के बाद फिर से January स्टार्ट हो गया है, और उसी तरह से, मैं अगर यहाँ पर, sorry, Sunday Monday का भी एक बाद लिखा, लिख के आप लोगो को दिखा देते हैं, Sunday लिखे हैं, और इसको select करके, इसको भी अगर मैं drag कर देता हूँ, यह भी rotation wise, मतलब Saturday के हैं यहाँ पर, लेकिन one यहाँ पर नहीं हुआ है, क्यों नहीं हुआ है, यहाँ पर यह कारण जानना पड़ेगा, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यह सब क्या है, जनुर के बाद फिरवरी ही होने वाला है, Sunday के बाद Monday ही होने वाला है, लेकिन one के बाद हमेशा ही one ही होगा ऐसा नहीं भी हो सकता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि नमबर दो तरह का होता है, एक even number होता है, दूसरा odd number होता है, अब one तो एक odd number है, तो यहाँ पे computer यह से नहीं समझ पा रहा है कि इसके बाद क्या सारा odd number से लाना है, कि continue number लाना है, कि इसके बाद क्या number लाना है, वो उस 2,3,4 करके यहाँ ड्रैग करने से तो वो कैसे होगा वो दिखा देते आप लोगों इसका दो प्रोसेस एक प्रोसेस से पहले आप 1 लिखिए और नीचे बाला सेल में 2 लिखिए अब दोनों को एक साथ स्लेट कीजिए दोनों को एक साथ स्लेट मतलब हम लोग अभी तक एक लिखेंगे वान लिखके ही लाना चाहते है तो वान लिख आप ड्रैग कीजिए और नीचे में दिखिए यहाँ पर एक छोटा सा option दिखेगा जिसका नाम है autofill option इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर fill series आ गया है fill series में क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर देखिए हो गया है ठीक है तो इस तरह से भी हम लोग 1234 को feel कर सकते संडे मंडे को feel कर सकते जनुरी फेडरी को feel कर सकते लेकिन यहां पर यह नहीं होगा कि आप अपना नाम लिखेंगे और ड्रैक कर देंगे तो उसके बाद अपका फ्रेंड्स का नाम सारा आ जाएगा नहीं होगा यह बनाना कि जैसे कि जनुरी के बाद फेडरी मांच यह सब आटमेटिकली आ गया या संडे के बाद मंडे ट्वेस्ट आटमेटिकली आ गया इसी तरह से हम लोग भी अगर चाहते कि कई पर आप काम करते हैं और यहां पर बहुत सारा आइटेम का नाम हम आपको बार बार लिखना बार लिखें तो सारा आटेम का नाम आटमेटिकली आ जाएगा तो कैसे होगा दिखाते हैं पहले आप फाइल में जाए फाइल से आप्शन में जाए ओप्शन से यहां पर देखिए अडवांस नाम का एक ओप्शन आपको मिलेगा ठीक है यहां से अब एकदम नीचे आजा सबस माने कि आप biscuit लिक रहा है लिकिए लेकिन उसके बाद comma दीजिए फिर एक space दीजिए comma देने के बाद एक space देखे फिर आप दूसरा type कीजिए नहीं तो नहीं होगा लेकिन ठीक है अब देखे मैं यहाँ पर chocolates type कर देता हूँ तो देखे यहाँ पर कुछ item का नाम मैंने type कर लिया है अब मुझे okay करना होगा ठीक है okay करने के बाद फिर से okay देखे आप लोग को okay दीख रहा होगा यहाँ पर है okay okay में click कर दीजिए अब मुझे यहाँ पर वो सभी item में से कोई भी एक item का नाम है पर type करना तो मैं यहाँ पर suppose type कर देता हूँ sugar मुझे जानने का जरूत नहीं कि कौनसा item किसके बाद लिखा हुआ है एक ही item लिखेंगे और drag कर देंगे देखे आ गया sugar biscuit chocolate rice butter coffee soft drinks cold drinks oil फिर से sugar तो जहां तक आपका मतलब जहां तक आप ड्रैक करेंगे देखिए मेरा तो एक्चुली नाम ही इतना लेकिन उसके बाद यह और भी आता रहेगा चुली क्योंकि अब जहां तर ड्रैक करेंगा item कर नाम जितना होगा उसके बाद फिर से वह कंटने उसको लाता रहे जहां तक आप ड्रैक करेंगे ठीक है वह आपका काम है कि कहा तक आपका आईटेम और कितना आपका आईटेम है वहां तक आप ड्रैक कीजिएगा तो आपका सही रहे का नहीं तो अगर ज्यादा आ जाएगा तो डिलीट भी हो जाएगा जैसे कि मुझे नीचे का पॉर्शन नहीं चाहिए जिलेट करके डिलीट कर देते हैं तो एकदम इजी हो है नेक्स्ट है चेंज यूर एकसल शीट रो एन कॉलूम साइज इंडिविजुवली कैसे हम लोग एकसल का जो रो और कॉलूम है उसका साइज को चेंज कर सकते हैं इसको दिखाने के लिए शीट 2 में चला जाता हूँ शीट 2 मतलब एकसल में बहुत सरा शीट होता है इसको हम कि य लोग बात में दिखायेंके कीस तारा सरी इसको लाते है का से नाम चेंज करते हैं भो बात में दिखाते हैं कि यहां पर देखिए मानिय की मेरा table यहां से यहां तक है, जहां तक मैंने select किया है, इसको एक border बना देते हैं, तो आप लोगों को समझ में आएगा, देखिए, यहां तक मानिए कि मेरा table है, अब यहां तक जो table मेरा है, इस table में, जो भी column और जो भी rows है, वो सभी rows और column का मुझे size बराना है, ठीक है, अब देखिए, row जो होता है, row मतलब horizontal line जो होता है, वो actually किस में बढ़ेगा, वो week में बढ़ेगा, मतलब उपर और नीचे में से format में, ठीक है, format से यहां पर देखिए row height और column width, row में height क्यों लिखा है वो आप लोग को पहले ही बता दिए, क्योंकि row दोनों उपर में बढ़ेगा, उपर और नीचे बढ़ेगा, तो suppose 15, और okay कर देता हूँ, sorry, यह row का height 15 ही पहले से होता है, तो इसमें और बराना हो, तो 25 लिख देता हूँ, और okay, अब देखिए, सभी rows का आप लोगों को दिख रहा होगा, बाहर में click करके दिखाते हैं, यह देखिए, सभी rows का जो line है, width है, वो बढ़ गया है, ठीक है, अब इस तरह से मुझे क्या करना है, column का भी increase करके दिखाना है, select कर लिए, format में गए, और column width से, यहाँ पर देखिए, column का width होता है, मतलब एक line से दूसरे line के बीच में गया है, तो इसको 8.43 हिसाब से नापा गया है, तो यहाँ पर मैं suppose कर देता हूँ 20, और okay, अब यह देखिए, अब यहाँ पर क्या फाइदा क्या हुआ हम लोग को कि सभी column और सभी rows का size एक ही जैसा है, यह इसमें सुविदा हुआ, ठीक है, सभी rows और सभी column का size एक ही जैसा हुआ, इसको अगर पहले जैसा आप लोगो करना होगा, तो आप क्या करेंगे, देखिए, पहल पहले जैसा हो जाएगा, तो इस तरह से friends हम लोग का और row का उईद को बढ़ा सकते हैं, इसमें और भी questions है, 7 से 12 तक है, मतलब हम लोग 6 तक देखिए, तो यही तक रहने देते हैं, आज इस वीडियो में, 7 से 12 तक का questions आपको next video में मिल जागा, क्योंकि यह वीडियो बहुत हो जा रहा है, तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स वीडियो में हम लोग और भी questions के उपर discuss करेंगे, thank you friends, पूरे वीडियो को देखने के लिए, फिर मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, टाटा.